Bihar Ek Soch के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, अंदर खाने से जुड़ी हुई जो खबर है वह बाहुबली से नेता बने ashokmahto को लेकर है। देखिए, ashokmahto को लेकर खबरें सामने आ रही है कि RJD अब छोड़ देंगे ashokmahto और JDU के साथ मिलकर 2025 के विधानसभा चुनाव लड़ेंगे, अपनी पत्नी अनीता देवी को लड़ाएंगे। और कौन विधानसभा सीट है वह भी हम आपको बताएंगे। पॉलिटिकली Lalan Singh के सामने सरेंडर कर दिए ashokmahto. देखिए, nitishkumar के पार्टी से 2025 में विधानसभा चुनाव अपनी पत्नी कुमारी अनीता को लड़ाएंगे इस विधानसभा सीट पर, आगे हम आपको बताएंगे। लेकिन अगर आप चैनल नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। देखिए, जब हमने इस खबर की अंदर तक जाने की कोशिश की और जो राजनीतिक पंडित हैं उनसे हमने जब बात किया कि आखिर जो अंदर खाने से यह खबरें आ रही है इसमें कितनी सच्चाई है, तो देखिए पता चला कि ashokmahto RJD के साथ हैं और RJD के साथ भविष्य में भी रहेंगे। लेकिन कौन सीट है जहां से वह चुनाव लड़ने की सोच रहे हैं? अगर लड़ेंगे, उनकी पत्नी को चुनाव लड़ाते हैं कुमारी अनीता को, तो वही विधानसभा सीट से RJD के टिकट पर चुनाव लड़ेंगी। देखिए, आपको बता दें वह सीट है जहां से 2005 और 2010 में अपने भतीजा प्रदीप महतो को चुनाव जिता चुके हैं ashokmahto. दो बार bihar विधानसभा भेज चुके हैं। देखिए, वह सीट है नवादा जिला से वारसलीगंज विधानसभा सीट, जहां से RJD के टिकट से 2025 में चुनाव उनकी पत्नी लड़ सकती है कुमारी अनीता देवी। वहां से तैयारी भी अंदर ही अंदर चल रही है। देखिए, जो खबरें सामने आ रही है, आपको बता दें वर्तमान में वहां से विधायक हैं बीजेपी से करुणा अरुणा देवी, जिनको 2020 के विधानसभा चुनाव में बासठ हजार चार सौ इक्यावन वोट आए थे और कांग्रेस के उम्मीदवार वहां से सतीश कुमार को उन्होंने चुनाव हराया था। अरुणा देवी ने 9030 वोट से चुनाव हराकर वहां जीत की थी बीजेपी से, सिंबल से। अरुणा देवी वर्तमान में जो वहां से विधायक हैं। देखिए, आपको मालूम है कि ashokmahto की पत्नी कुमारी अनीता इस बार जो चुनाव लड़ी थी उसमें Lalan Singh के सामने उनको हार का सामना करना पड़ा था। लेकिन 2025 के विधानसभा चुनाव में एनडीए से हार का बदला लेंगे और कहा जा रहा है कि जो मुंगेर में हार हुई थी उससे बदला लेंगे, एनडीए के एनडीए से बदला लेंगे और सूद समेत वापस करेंगे। देखिए बड़ी खबर जो सामने आ रही है, जो खबरें मीडिया में कयास लगाए जा रहे हैं वह खबर को गलत बताया जा रहा है। ashokmahto RJD के साथ हैं और भविष्य में भी रहेंगे। बात अगर आती है विधानसभा चुनाव लड़ने की तो वारसलीगंज से उनकी पत्नी कुमारी अनीता चुनाव लड़ सकती है। वहां पर जो कोर वोटर हैं वह समझिए, देखिए कोयरी, कुर्मी, कुशवाहा और अति पिछड़ा वहां पर कोर वोटर हैं। वह जिसको चाहेंगे, जिसके साथ रहेंगे, उनका विधानसभा में जाना लगभग तय है। मुस्लिम वोटर भी वहां पे हैं। और बात देखिए स्वर्ण वोटर की भी की जाए तो स्वर्ण वोटर भी वहां पर अच्छा खासा संख्या है, उनका भी योगदान है। लेकिन जो प्रमुख वोटर हैं वह अति पिछड़ा, कोयरी, कुर्मी, कुशवाहा, इन तमाम जाति के समीकरण पर वहां से विधानसभा जिनको वो लोग चाहेंगे, जिनके साथ रहेंगे, वह विधानसभा जाएगा। तो देखिए सोशल मीडिया में जो कयास का बाजार है उसमें जो खबरें सामने आ रही थी अनीता देवी को लेकर और बाहुबली से नेता बने ashokmahto को लेकर, वह खबर वही है कि RJD के साथ थे और भविष्य में भी रहेंगे। कहीं भी इधर उधर अब जाने वाले नहीं हैं, भटकने वाले नहीं हैं ashokmahto. तो देखिए वारसलीगंज से जहां से उन्होंने दो बार उनके भतीजा प्रदीप महतो चुनाव जीते हैं साल 2005 और 2010 में। खबरें लगातार सोशल मीडिया पर जो कयास लगाया जा रहा था अंदर खाने में, उस पर हम आपको खबर बता रहे हैं कि RJD के साथ थे और भविष्य में भी रहेंगे। हालांकि आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।